हेलो एवरिवान गुड मॉर्निंग वेल्कम बेक टू मानदा व्लोग आप सभी को मेरे आज के डेली रूटीन व्लोग में और मेरे यूटूब चनल पर स्वागत करती हूँ तो गाइस आज सुबह सुबह आये थे ममी और में मॉर्निंग वर्क पे और अभी घर जा रहे तो जहां भी देखते हैं गोवर औठाके डेका आ देए फूल में डालने के लिए तो यह सारे हे इंडोर प्लांट जो मैंने राद में पानी डालने के लिए बाहर ढग दिया था और राध भर लेहने से ओफने लर्फाट गरूं तो अभी तो अंदर लेके आना है क्योंकि ध्य जुप दिखा तर नीसी आखिसे जञ निक उठाकर के फिर जणरू लगए नहीं लिएकी किया कि बारीभारी पॉट हुमेशा ही नेहीं उठा सकते इसलिए तो आज का जो मैंने सोचा कि सारा अगर पोड बाहरी है तो मैं आज अच्छे से जारू लगा दूँगी उसके बाद सारा जितना भी इंडोर प्लांट वगड़ा था सारा मैंने अंदर रग दिया है क्योंकि अभी धूप अच्छे से लगेगा तो ये सारा मुर्जा जाएगा और अभी एक हपते तक हम लोग इसको पानी देने की भी जरूरत नहीं है और बाहर निकालने की भी जरूरत नहीं है तो आज का जो मेरा सुबह सुबह का काम बस इंडोर प्लांट अंदर रग दिया उसके बाद आज मैं हेर में एक मास्क लगाने वाली हूँ जो मैं खरीद के जो मेहंदी लगाती हूँ ना उसमें मुझे बहुत एलर्जी होती है और मुझे इंफेक्शन जैसा हो जाता है तो मैं खरीदा हुआ कभी मेहंदी में लगाती ही नहीं तो आज मैं और्गेनिक जो मेहंदी है वो ही लगाने वाली हूँ तो चलिए मैं आप सब को दिखाती हूँ कैसे बनाती हूँ तो सबसे पहले तो जो हैव कैस्वाला फूल का पत्ता होता है 루., वो मैंने डाला है तो अभी उसको ग्राइब करने के लिए थोड़ा तो पानी चाहिए तो अभी में पानी बनाओं कि किस चीज़ कहा है, एक बरतन में मैंने पानी उबाल लिया है उसमें मैंने थोड़ा सा मेथी डालाई तो आप लोग के पास अगर जादा मेथी हो तो जादा डालिये मेरे पास कम था तो मैं कम डालियू तो उसके बाद यहां पे थोड़ा सा नीबू नी चोर लिया उसके बाद फिर यहां में चाय पती का थोड़ा क्योंकि इसका जो घंटिन वहाल है और यह जो इसे ज़ार होल क्योंकि जो आपका देल टिकिन वह गड़ा रिखनी यह जांग हो निफफ सब गड़ा नीपर युद्स कूंस क्राइब संवां सकते हो लेकिन मेरे पास घर में अलोवेडा का पएर था तो मैंने सोच का पोधा था तौ मैंने सोचा उलोवेडा डाल दूंगी तो इसलिए मैं और गेनिक जो आलोवेडा है वही डाल लीऊ necessary अभी मैं यह काटके निकालर ही हूं। तो अगर आपके पास ओर्गेनिक अलोबरा है तो अगर वो डालरहा हूं। तो वो वो एलोबरा काटने के बाद THोडी देर रग देना क्योंकि उसमें येलो येलो पानी जैसा निकलता है। वो अगर निकल जाए उसके बाद ही डालना उसके बाद जो पानी मैंने बोइल किया था देखिया गारा हो गया है तो अभी में छणी से छानकर इसको ठंडा करूंगी उसके बाद डालूंगी तो अभी मैं यहां पर ग्राइंडार में पिछने वाली हूँ जो मेहंधी का पत् तो देखिए मैंने मेहंदी को पीज भी लिया है और इसा ग्रीन कलर का हुआ है ना क्या ही बताओ तो अभी इसको में 5 घंटे 5 घंटे ऐसे ही छोड़ दूँगी ढगे अगर आप लोग अवरनाइट रख दोगे ना तो बहुत अच्छा है रात भर रखोगे तो और भी अच् कपड़े आज भी भीगो के रख्या है मतलब आज तो ममी कितना सारा कपड़ा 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 बस ममी कपड़ा ही धोड़े और मुझे मेरी में जो यहां पर उना मेरा पुड़ा फुल फाइदा उठारे तो देखिए ब्लेंकेट दो दो सुखाया था लेकिन फिर दूस अब कपड़ा था हूँ मेने धो दिया है तो आप लोग एक बात बोल रहे थे कि तुम काम मतलब वीडियो बनाने के लिए काम करते हूँ तो बात तो एक ही है ना वीडियो भी बन जाता है काम भी हो जाता है तो एक गोली में दो सिकर हो जाता है तो और भी अच्छी बात है तो आप लोग एसे बोलते हो कि मतलब वीडियो बनाने के लिए काम करती हो, वीडियो बनाने के लिए काम करूँ या काम करने के लिए काम करते करते हैं वीडियो बनाओ बात तो एक ही बात है आप लोग एक बात सोच तो लीजिए बोलने से पहले, तो यहाँ पर मेने परदे वगड़ा सारा अच्छे से हातों से ब्रस करकर के धोया उसके बाद फिर पानी से भी धो दिया उसके बाद फिर अभी मेहंदी लगाने वाली हूँ तो देखिए 5 गंटे के बाद जो ग्रीन कलर का मेहंदी था वो अभी पुरा गाढ़ा रंग हो गया है क्योंकि इसका जो रं के नी करों रहे क्योंकि प्राइम नहीं मिलतां क्यूंकि युक्त कूंश हो लगता है कि इसके में माईके अाती ह歁 कि Pub explain. तो फिर मैंने हेर में जो माक्स से वो लगा लिया है मेहंदी का उसके बाद अभी में थोड़ा सा स्किन केर भी करने वाली हूँ तो आप लोग जानना चाते हो कि ये मैंने किसी से बनाया है तो चली अभी देखते हैं तो फिर मैंने ये जो माक्स बनाया है, मतलब जो फेस्पेक बनाया है, वो है थोड़ा सा चावल का आटा, उसके बाद थोड़ा सा लिया है, मैंने एलोवेरा जेल, आपके पास अगर जो खरीदा हुआ ओर्गेनिक नहीं है, तो वही डाले, मेरे पास ओर्गेनिक था थोड़ मैंने डाल दिया है, उसके बाद यहां डालोंगी थोड़ा सा हल्दी, उसके बाद थोड़ा सा जो मेरे घर में ही ता ओर्गेनिक वाला जो सहाद होता है, हानी, वो अगर आपके पास खरीदा हुआ है, तो वही डाले कोई बात नहीं, तो यहां पे अच्छे से मिक्स करिए उसके बाद थोड़ा सा गुलाब जल डालिये, अच्छे से उसके बाद थोड़ा सा डालियेगा कोकोनाट ओयल, आप लोग जो है वो ही डालिये, उसके बाद यह अच्छे से मिक्स मिक्स करिए, उसके बाद यह देखिए हो गया है, फेस पेक रेडी, तो अभी हम करेंगे तो बस सभी apply करेंगे अच्छे से हातों से आप लोग brush से करना चाहते हूं तो brush से करेंगे मैं तो हातों से करती हूं कि मुझे हातों से करना बहुत पसंद है मतलब जल्द जल्द लग जाता है तो इसलिए तो apply करने के बाद फिर मैं छोड़ दूंकी 20 मिनिट उसके बाद फिर करके मत करना क्यूंकि जो चावल का आटा होता है उसमें दाने होते हैं तो छिल सकता है आपका स्कीन तो थोड़ा-थोड़ा हलके हाथों से रप रप करिए जो डेल्थ स्कीन वगएड़ा है वो सारा निकल जाएगा और चावल के आटे से तो आपका जो गोड़ापन निखड भी नहीं होता है तो फिर बाल और मैने इसकीन का जो आज रूटीन था उसके बाद अभी में थोड़ा से सीरम लगाती हूं तो बाल फोच बीड़ा पोच्के फिर चली जाती हूं ममी क्या करते देखते हैं तो आज जो खुस्बुए वो बहुत ही अच्छा रही क्यूंकि म हैंदी लगाया था ना इसलिए तो सिंदुर वगड़ा लगा लिया भींदी लगा लिया तो चलिए देखते हैं आज ममी के किचेन में क्या बन रहा है इस्पिशल तो ममी ने बोला कि आज तो कुछ नहीं है आज नॉन्वेज वगड़ा नहीं है आज हम खाएंगे साधा खान सिंपल खाना तो इहां पे भींडी अलूँ विन्दी अलू उसके बाद डाल चावल बनेगाлагा तो ममी आज जल्दी जल्दी बना रहे क्यूकि आज हम लोग इहां पे इतना धूप इतना धूप इतना धूप ऊओं आए कि खाना जल्दी जल्दी बनांकर ढखकार रख मुझा एक जाने मनी मिलता है क्योंकि भाइने के लिए उसके बाद फिर आभ हाम खाना असके बाद ठोड़ी जर रेश्ट करेंसे करने के बाद मिलती हूं आप सबसे तो होड़ी देर पता ने देर तक शोती रही और हम लोग आभी इतने गड़्मियों में नीचे कपड़े व होने वाली है लेकिन अभी भी धूप कितना कड़ा गे और जो पोधे वगेड़ा का हालत है आप लोग देखकर तो तरस आ कर दिया तो मैं ममी को बोली थी कि मुझे क्यों नहीं उठाया तो ममी बोली तूपनी अच्छी से सोड़े थी तो तुझे कैसे उठाओ तो यहां पर ममी ने जितना घास था सारा निकाल दिया है उसके बाद यहां पर ब्लैंकेट वगड़ा भी अभी भी सुक्राओ क्योंकि धूप इतनी है इसलिए उसके बाद फिर मैं अंदर आ गई क्योंकि ममी बहार काम करें तो मैं अंदर कर लेती हूं यहां पर परदे वगरा सब कुछ धोया था गाई जितना कपड़े धोते हैं कपड़े धोने से साफ करने से कुछ नहीं होता फिर उसको लाके फिर उसको आज तो परदे दोने काम हो गया फिर कल फिर बहुत बड़ा काम है गाई चाहिए साफ करना पड़े गा मुझे तो मधी ममी को बोलियो में घर चली जाओंगे आप मुझे इतना पढ़िसान करें हो थोड़ी दिन में दो चली जाओंगी लेकिन कोई बात नहीं अबी और परदे वगड़ा है, सारा मेने लगा दिया उसके बाद कप्ड़े, अभी मैं फोल करूंगी, क्योंकि हमेशा मैं सुभावा उप्यू करती हुदे अधर कर लगाती हूं, और मेरा काम जो है वो खतम कर लिया और उसके बाद भी फूलों में पानी देना है क्योंकि वो इतना मुर्जा गए बिचारे तो पानी तो देना ही परेगा तो देखें कि इतना मुर्जा गए फूल तो गाइस इतना धूप है न अगर इंसान में एक घंटा बाहर बेर जाए तो इंसान भी मुर्जा जाए तो ये तो पोधे ये तो बिचारे बोल भी नहीं सकते तो इसमें अच्छे से ठंडा ठंडा पानी बहुत अच्छे से डाल रहे हूँ क्योंकि कल जब हम उठेना तो ये खिला खिला हुआ रखे उसके बाद फिर मैंने जितना भी पोधे वग तो आँ पेखिला तीए जन्ता ये घंणता क्यूंकि ये था भाविया है घाओ के मेरे तो यहां पर सारे इविनिग वर्कके लियुक्त के लिए आए तो हम भी जा रहे आज तो बहुत ही अच्छा लगा सभसे मिलकर सभसे बाते करकर तो जब लेड़ी से एकठा होती है ना गाइस तो केसे बाते निकलते हैं मैं अभी अब सबको दिखाती हूँ देखिए ये लोग evening work के लिए आये थे लेकिन नहीं अभी बाते करना है क्योंकि साम में सारे एकठा होते हैं और दिन पर अपने घर में होते तो बाते तो जब भी लेडी से एक साथ हो कोड़े में दिया जलाते हैं और फूजा करते में ससुराल में भी करती हूँ और यहां पर ममी भी करते हैं उसके बाद फिर ममी बाहर अंदर सारा जगा पर मतलब फूजा कर चुके और फिर गाईस साम हो चुका है तो आज का वीडियो में यहें पर एंड करती हूँ आसकत ह झाल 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 झाल